हेलो स्टूडेंट्स, तो अब आइए हम लोग देखते हैं नेक्स्ट हेडिंग अपनी active and passive immunity. तो आइए active immunity के बारे में हम लोग जानेंगे। active immunity का क्या मतलब है। When host body is exposure to deadly microbes या लिविंग कोई भी एंटीजन से, एंटीजन किसके मतलब जब होस्ट बॉडी जो है किसी एंटीजन से एक्सपोजर हो रहा है उसका, वो किस फॉर्म में हो सकता है, वो कोई डेडली माइक्रोब्स होता है, लिविंग माइक्रोब, कोई प्रोटीन हो सकती है इन्फेक्शियस, तो इस तरह से होगा। तो होस्ट बॉडी में एंटीबॉडीज प्रोड्यूस होंगी, जो एंटीबॉडीज प्रोड्यूस होंगी वही इसका मतलब है किस तहत, किसके तहत कार्य करें, active immunity के लिए, ठीक है। इसको हम active immunity में मानेंगे। और जब कोई रेडीमेड, जब हम कोई रेडीमेड उसको दे रहे हैं, ड्रग दे रहे हैं या कुछ दे रहे हैं इस तरीके से, मतलब रेडीमेड एंटीबॉडीज़ दे रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि उसको हम लोग passive immunity में मानेंगे, ठीक है। उसी बाद हम आते हैं कि active immunity हमने जान लिया कि जब host body exposure to antigens, antigens कौन हो सकते हैं कि डेडली माइक्रोब्स हो सकते हैं, लिविंग माइक्रोब्स हो सकते हैं या फिर प्रोटीन्स हो सकती हैं। और passive immunity में क्या चीज़ आता है, passive immunity में आता है जैसे कि मदर के मिल्क से जो है, जो मदर होता है, मदर होती हैं उनके ड्यूरिंग लैक्टेशन के दौरान क्या होता है, कोलेस्ट्रम होता है। कोलेस्ट्रम में जो है आपका एंटीबॉडी होता है। कौन सा एंटीबॉडी होता है, उसमें होता है एंटीबॉडी ए, ठीक है। कोलेस्ट्रम जो होता है एंटीबॉडी ए होता है, ये किसमें पाया जाता है, ड्यूरिंग लैक्टेशन मदर के मिल्क में पाया जाता है, ठीक है। उससे क्या होगा, उससे जो बेबी होगा वो जो है एंटीबॉडी ए ले रहा है, ठीक है। कोलेस्ट्रम उसमें है, कोलेस्ट्रम में क्या है, एंटीबॉडी जो है रिच है। उसके बाद हम लोग आते हैं और इसके क्या एग्जांपल है पैसिव अरे active immunity मैंने क्लियर कर दी कि मतलब कोई भी आपको एंटीजन आया, होस्ट बॉडी पे अटैक किया, उसके विरुद्ध जो बॉडी ने बनाया एंटीबॉडी वो किसके, वो किस में आ रहा है, active में। लेकिन पैसिव के लिए क्या है, रेडीमेड दिया जा रहा है, ठीक है। और इसमें क्या होगा, और एक एग्जांपल मैंने बताया मदर के मिल्क से कोलेस्ट्रम वाला एग्जांपल, और दूसरा एग्जांपल इसमें क्या है कि फीटस जो है प्लेसेंटा के थ्रू भी बहुत सारी एंटीबॉडीज़ को लेता है, ठीक है। तो ये भी क्या किसके, किसमें आता है, passive immunity में आता है। और एक चीज़ आपको और जानना होगा, जो active immunity होती है ये स्लो होता है इसका रेट जो है, क्योंकि आपने पढ़ा है कि जैसे कि जब कोई होस्ट में कोई चीज़ आ रहा है एंटीजन, तो उसका सब्सिक्वेंट इनकाउंटर होता है, पहली बार होगा तो थोड़ा लो इंटेंसिटी वाला होगा, मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया है। फिर उसके बाद मतलब अगर होस्ट, होस्ट की बॉडी खुद रिस्पॉन्ड करके एंटीबॉडीज़ बना रही है तो इसका मतलब उसका रेट जो होगा वो स्लो होगा। लेकिन जो रेडीमेड वाला है वो थोड़ा तेज़ होगा उसका काम, क्योंकि वो पहले से बना बनाया चीज़ है, वो आएगा अपना फ़ायदा पहुँचा रहा है, ठीक है। तो आइए हम लोग active and passive immunity सोच रहे हैं एक बार पढ़ लें। तो आइए क्या लिखा गया इसमें, When ho-, a host is exposed to antigens which may be in the form of living or dead microbes or other proteins, antibodies are produced in the host body. मैंने आपको यही बताया सेम चीज़, ठीक है, कि जब होस्ट बॉडी किससे एक्सपोज हो रही है, अ, लिविंग या deadly dead microbes or other protein से एंटीबॉडीज में प्रोड्यूस हो रही हैं होस्ट बॉडी में। This type of immunity is called active immunity. Active immunity is slow and take time to give its full effective response. मैंने बताया कि जब होस्ट बॉडी खुद एंटीबॉडीज बनाती है तो वो उसमें क्या होगा, उसका जो रेट होगा स्लो होगा, और जो है जान रहे हैं आप सब्सिक्वेंट इनकाउंटर होगा, धीरे धीरे वो वर्क करेगा और फिर तब जाके कहीं से फुल इफेक्टिव हो पाता है, ठीक है। तो या उसके बाद क्या है इसमें, injecting the microbe deliberately during immunisation or infectious organism gaining access into body during natural infection induce active immunity, ठीक है। उसके बाद आइए, when readymade antibody या directly given to protect the body against foreign agent, मतलब जो रेडीमेड इम्यूनिटी दी जाएगी वो आपका passive immunity में आएगा, तो इसको क्या कहा, it is called passive immunity. Do you know why mother's milk is considered very essential for the newborn infant? मतलब जैसा कि आप लोग सुने होंगे और कहते भी हैं कि किसी भी न्यू बॉर्न बेबी के लिए जो होता है उसके मदर का मिल्क बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। तो the yellowish fluid colostrum secreted by mother during the initial of initial days of lactation has abundant antibodies IgA to protect the infant. The fetus also receive some antibodies from their mother through placenta during pregnancy. These are some example of passive immunity. मतलब passive immunity के दो एग्जाम्पल हैं, एक तो जो मदर के मिल्क से ले रहा है, कोलेस्ट्रम उसमें है, आईजीए रिच है, और दूसरा आपका किस चीज़ एग्जाम्पल है, प्लेसेंटा के थ्रू जो है फीटस जो एंटीबॉडीज ले रहा है, बहुत सारे एंटीबॉडीज उससे मिलती हैं, ठीक है। मैं आपको आगे भी बताऊंगा कि इस तरह से अगर मदर में एंटीबॉडीज़, मदर और फादर में अगर एंटीबॉडीज़ की जो है कमी होती है, इम्यूनिटी उनकी वीक होती है, तो चांसेस होते हैं कि बच्चे में भी जो है इम्यूनिटी उसकी भी वीक हो। तो ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि प्लेसेंटा के थ्रू वो ले रहा है, क्योंकि सारी चीज़ उसको प्लेसेंटा के थ्रू मिलती है जब वो बेबी जो है, फीटस जो है जब मदर के अंदर होता है, तो ये सारी चीज़ें हैं। आइए vaccination एंड immunisation. देखिए vaccination जो है और immunisation ये किसके प्रिंसिपल पर बेस्ड है, ये मेमोरी पर बेस्ड होता है, क्योंकि इसमें क्या होता है, डेडली माइक्रोब्स होते हैं या वीकर माइक्रोब्स होते हैं, उनको ही डाला जाता है। किसमें डाला जाता है, होस्ट बॉडी में। तो उसको जो है मारकर हमारी बॉडी एंटीबॉडीज़ बना लेती है। एंटीबॉडीज़ बनाने का क्या मतलब है कि जब वो एक बार मार के एंटीबॉडीज़ बना लेगी तो जब दोबारा सही में इन्फेक्शन होगा तो उसको भी मार के रहेगी, ठीक है, और उसको क्या करेगी, न्यूट्रलाइज कर देगी। किसको, जो माइक्रोब्स आया है, क्योंकि उसके खिलाफ पहले ही हमने उसको डेडली माइक्रोब्स उसी चीज़ का, उसी बीमारी का, उसी डिजीज़ का मैंने डेडली माइक्रोब्स या वीकर माइक्रोब्स दे के उसके हौसले को बढ़ा दिया, किसके, होस्ट बॉडी के जो सेल्स हैं, ठीक है। कौन सी सेल्स हैं, जैसे कि बी लिम्फोसाइट, टी लिम्फोसाइट, मैंने आपको बताया था ये इम्यूनिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो आइए मैं सोचता हूँ कि इसको भी हम लोग पढ़ लेते हैं कि इसमें क्या क्या चीज़ दिया गया है। आइए vaccination and immunisation next heading है active and passive immunity के बाद, पेज नंबर 152, ठीक है। तो आइए, the principle of immunisation और vaccination is based on the property of memory of immune system. मैंने आपको पहले ही बताया कि immunisation और vaccination जो है property of memory of immune system पर बेस्ड है, क्योंकि पहली बार जब ये एनकाउंटर कर देगी उसका वीकेंड माइक्रोब या जो भी हम डाले हैं उसमें जो वीक है या जो डेड है तो उसका जो हौसला है बढ़ा रहेगा, तो उसके बाद वो सब्सिक्वेंट इनकाउंटर करे, मतलब मेमोरी में उसको उसके फीड हो जाता है कि हाँ मैं इसको मार सकती हूँ या ये पहले भी आ चुका है, ठीक है। तो आइए, in vaccination preparation of antigenic proteins of pathogen are inactivated या weakened pathogen vaccine are introduced into the host body. The antibodies produced in the body against these antigens would, would neutralize the pathogenic agents during actual infection. The vaccine also generate memory. Vaccine क्या करती है, मेमोरी जनरेट करती है। B and T cells that recognise the pathogen quickly and subsequent exposure. पहले ही बता चुका हूँ, बी एंड टी सेल जो होती हैं वही रिकॉग्नाइज करती हैं पैथोजन को, ठीक है, और सब्सिक्वेंट एक्सपोजर के लिए। एंड ओवर सब्सिक्वेंट का मतलब वही कंटिन्यूसली कई बार जो चीज़ हो रही है, ठीक है। Overwhelm the invaders with a massive production of antibodies. If a person is infected with some deadly microbes to which quick immune response is required, as in tetanus. Tetanus में आपने देखा होगा कि जो है डेडली माइक्रोब्स होता है टेटनस, ठीक है। We need to directly inject the perform antibodies. के लिए हमें तुरंत इंजेक्ट करना पड़ता है, टेटनस का इंजेक्शन लगता है, तो आपने सुना होगा, इसके लिए हमें तुरंत जो है उसको बॉडी को, होस्ट की बॉडी को देना पड़ता है, ठीक है। तो इसमें क्या, कहाँ पहुँचे थे हम लोग, यहाँ पे we need to directly inject the perform antibody, मतलब डायरेक्टली हम लोग देते हैं। Are antitoxin preparation contain, containing antibodies to the toxin. Even in cases of snake bites, snake bites के केस में किसी को सांप काट लिया, स्नेक जो होता है काट लेता है किसी को ना, तो उसके केस में तो इंजेक्शन हुई चीज़ given to the patients, जो इंजेक्शन पेशेंट्स को दिया जाता है। देखिए कभी भी सांप काटे या कुछ भी हो, ऐसी इस तरीके की घटना हो तो आप हॉस्पिटल जाएँ और कहीं ना जाएँ, क्योंकि इसके ऐसा करने से आपकी जान को खतरा हो सकता है। तो इसलिए आप हमेशा कंट्रोल करें और ये चीज़ जानें कि हमें सिर्फ हॉस्पिटल से ही निदान मिल सकता है, क्योंकि और कहीं जाने से आपको नुकसान हो सकता है। तो इंजेक्शन बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो injection which is given to the patients contain perform antibodies against the Snake venom. This type of immunization is called passive immunization. इस immunisation को पैसिव immunisation, देखिए पैसिव का मतलब सिंपल यही हो रहा है, जहाँ जहाँ पैसिव पढ़ चुके हैं, पैसिव सब मतलब रेडीमेड, मतलब रेडीमेड एंटीबॉडीज दी जा रही, मतलब कुछ भी हमें बाहर से मिल, मिल रहा है, ठीक है। और जो active वाली चीज़ें हैं उनमें सिंपल सा मीनिंग है कि होस्ट की बॉडी बना रही है। ये आप याद रखिए कि पैसिव में हमेशा एंटीबॉडीज जो मिल रही हैं वो बाहर से मिल रही हैं, ओके। तो आइए तो देखते हैं, recombinant DNA technology has allowed the production of antigenic polypeptides of pathogen in bacteria और यीस्ट। देखिए इसके लिए हम लोग रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का उपयोग करते हैं, किसके लिए? वैक्सीन, वैक्सीन बनाने के लिए, ठीक है। Has allowed the production of antigenic polypeptide of pathogen in bacteria और यीस्ट। देखिए बैक्टीरिया और यीस्ट के थ्रू हम लोग क्यों बनाते हैं एंटीबॉडीज को? दरअसल इनका मल्टीप्लाई करने का रेट जो है, जैसे इनका सेल डिवीजन का जो रेट है बहुत हाई होता है, मतलब ऐसा जानिए कि एक एक दिन में करोड़ों करोड़ों टन या करोड़ों करोड़ों लीटर टाइप का ऐसा, ऐसा कुछ बन रहा है इम्यूनिटी, ठीक है। इस तरह से आप याद रखिए ये बैक्टीरिया बहुत तेज़ मल्टीप्लाई होते हैं। अभी मैं आपको जो है आगे पढ़ाऊँगा अभी इसके बारे में, ठीक है। तो आइए किसमें पढ़ाऊँगा मैं आपको? बायोटेक्नोलॉजी में। तो इसमें क्या किया, recombinant DNA technology has allowed the production of antigenic polypeptides of pathogen in bacteria और yeast. Vaccines produced using this approach allow large scale production and hence greater availability for immunization. देखिए इस तरीके से हम लोग जो है लार्ज स्केल पर इसका प्रोडक्शन करते हैं। किसका? वैक्सीन का, कि किसके थ्रू करते हैं? बैक्टीरिया और यीस्ट के, क्योंकि इतनी बड़ी पॉपुलेशन है, हम लोग इस तरीके से अगर सोचें कि सिर्फ उसी पर्टिकुलर उसी को निकाल निकाल के हम लोग किसी को दें डेडली माइक्रो, तो ये चीज़ बहुत मुश्किल हो जाएगा। इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, बैक्टीरिया यीस्ट में ग्रो कराते हैं, ठीक है। बड़े बड़े फर्मेंटर्स होते हैं और चीज़ें होती हैं तो उनके थ्रू करवाया जाता है लार्ज स्केल प्रोडक्शन, ठीक है। For immunization example hepatitis B vaccine produced from yeast. जो हेपेटाइटिस बी की वैक्सीन है वो किसके थ्रू प्रोड्यूस हो, किससे प्रोड्यूस होती है? ईस्ट से। ये आप याद रखिए। हेपेटाइटिस को आप गोला कर लीजिए, एग्जाम्पल के बाद जो लिखा गया है सबसे नीचे 152 पेज पर hepatitis B vaccine produced from yeast, ठीक। अच्छा आप एक चीज़ और याद रख लीजिए कि पहली वैक्सीन किसी, फर्स्ट वैक्सीनेशन स्मॉल पॉक्स, आप बगल में लिख लीजिए, आप एनसीईआरटी के बगल में जो जगह छूटी है वहाँ पे लिख लीजिए फर्स्ट वैक्सीनेशन स्मॉल पॉक्स, ठीक है। और जो है ये भी लिख लीजिए first vaccination was performed by, एक, एक, एक लाइन और लिखिए, first vaccination was performed by a young British physician Edward Jenner.
एडवर्ड जेनर एक साइंटिस्ट हैं। एडवर्ड की spelling E D W A R D J E double N E R, Edward Jenner 1796 में ये वैक्सीन बनाए थे। फादर ऑफ इम्यूनोलॉजी भी इन्हें कहा जाता है। किसको? एडवर्ड जेनर को फादर ऑफ इम्यूनोलॉजी। बगल में आप लिखिए father of immunology Edward Jenner. और ये सेंटेंस आपने लिख लिया होगा, मैंने बोला कि एक बार मैं उस सेंटेंस को दोबारा जो लोग नहीं लिख पाए हों, first, first vaccination was performed by a young British physician Edward Jenner 1796 में, ठीक है। और फादर ऑफ इम्यूनोलॉजी भी किसे कहा जाता है? एडवर्ड जेनर को। अब मैं हम लोग रिवाइज कर लेते हैं कि मैंने एक चीज़ आपको बताई, active इम्यूनिटी में क्या था। active इम्यूनिटी में होस्ट बॉडी जब किसी बाहरी एंटीजन या कोई भी उसमें एंटर कर रहा है तो खुद एंटीबॉडीज़ बना रही है, वो आपका active इम्यूनिटी में आ गया। पैसिव में क्या था कि रेडीमेड इम्यूनिटी मिल रही है, ठीक है। और जो है active इम्यूनिटी जो होती है वो उसमें टाइम लगता है जो है फुल उसका रिस्पॉन्स करने में, ठीक है। और passive immunity के एग्जाम्पल क्या क्या मैंने आपको बताया कि मदर मिल्क से जो है कोलेस्ट्रम, कोलेस्ट्रम में आईजीए जो है एंटीबॉडी सबसे रिच है, सबसे काफ़ी मात्रा में पाई जाती है। और जो है passive immunity का और क्या एग्जांपल मैंने आपको बताया, प्लेसेंटा बताया जिसके थ्रू फीटस जो है बहुत सारी एंटीबॉडीज़ को लेता है। Vaccination immunisation में हम लोग पढ़ा कि vaccination immunisation मेमोरी बेस्ड होती हैं। इसमें क्या होता है कि डेडली माइक्रो vaccination का सिंपल सा मीनिंग है कि जो जिसके लिए वैक्सीन बनाई जा रही है, जैसे कोरोना के लिए बनाई जा रही है, तो जो कुछ आपके बॉडी में इंजेक्ट कराया जा रहा है वैक्सीन के दौरान वो वही कोरोना के वायरसेस हैं। वो क्या है, वो डेड हैं या फिर बहुत कमज़ोर वायरसेस हैं, उनको आपके पास इंजेक्ट कराया जा रहा है जिससे आपकी बॉडी उनको मार के गिरा दे रही है, उनको हम आपकी बॉडी से रिस्पॉन्स कर ली, उसको याद कर ली कि हाँ मुझे इस तरीके से इस वायरस को ख़त्म करना है। जब एक्चुअल इन्फेक्शन होगा तो उसी तरीके से आपकी बॉडी उसको ख़त्म कर देगी। सिंपल सी मीनिंग है। तो आज हम लोग यहीं तक रखते हैं और नेक्स्ट लेक्चर पर हम लोग पढ़ेंगे एलर्जी के बारे में, ठीक है, एलर्जी, ठीक। तो आज के लिए यहीं रखते हैं। Thank you. पढ़ते रहिए आप लोग, एनसीईआरटी रीडिंग जरूर मारिए।